A very good morning and welcome to Sports Yaari. आज बात करेंगे marnus labuschagne की, जो बने हैं अब वर्ल्ड के नंबर वन टेस्ट बैटर। उनकी जर्नी कैसी रही थ्रू आउट, क्या कुछ उन्होंने अचीव किया और कैसे अचीव किया। और एक ऐसा बल्लेबाज जब जिसने 2019 में शुरुआत करी थी इंडिया के अगेंस्ट सिडनी टेस्ट, तो ऑस्ट्रेलिया के फॉर्मर क्रिकेटर्स ने, जो वहां पर एक्सपर्ट्स थे, उन्होंने सवाल उठाए कि भाई क्यों marnus labuschagne इस लाइनअप में क्यों है और नंबर तीन पर क्यों है। लेकिन मार्नस की परफॉर्मेंसेज ने ओवर द ईयर्स अपने आप को साबित किया, सारे क्रिटिक्स का मुंह भी बंद करवाया। और आज की तारीख में अगर हम बात करें तो क्या जो रूट, क्या स्टीव स्मिथ, क्या केन विलियमसन, क्या विराट कोहली, सब उनसे पीछे हैं। रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स वो बनाए जा रहे हैं। बैटिंग एवरेज की अगर हम बात करें तो उनसे ऊपर सिर्फ एक नाम है और वो है the great sir Don Bradman का। marnus labuschagne की पूरी जर्नी इस वी-, पूरी जर्नी इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे और आप भी अपना फीडबैक जरूर दें हमें। और ऐसी आपको स्टोरीज और चाहिए हो तो जरूर हम तक पहुंचाएं। साथ ही साथ हम पहुंचने वाले हैं 400 के के पड़ाव तक, तो उसमें भी हमें सपोर्ट करें। लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं marnus labuschagne ने आज सोशल मीडिया पर जो एक इमोशनल सा पोस्ट डाला है वो क्या था। आपकी स्क्रीन पर वो तस्वीर जल्द ही होगी और आप ये देख सकते हैं। और इसमें आपको एक चीज जो, अ, स्टैंड आउट करी मुझे भी देख के, वो आप देखेंगे भाई जो लोगो है और जो क्रिकेट को जिस तरीके से हम देखते हैं, फॉलो करते हैं, 2003 वर्ल्ड कप का ये लोगो है marnus labuschagne। ये किट से भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भाई साउथ अफ्रीकन जो कलर्स होते थे उसमें, और साउथ अफ्रीका से marnus labuschagne है, लेकिन 10 साल की उम्र में वो उसके बाद शिफ्ट हो गए। तो अगर हम 2003 वर्ल्ड कप की बात करें तो 2004 वो समय रहा होगा जब marnus labuschagne साउथ अफ्रीका से ऑस्ट्रेलिया आ गए थे। तो उनके पोस्ट पर ये लिखते हैं, since as young as I can remember all I ever wanted to do was play cricket. I am so grateful for everyone that that has helped and supported on my journey so far. उसके आगे वो लिखते हैं, my wife, family and friends, coaches and mentors, teammates, team staff and all the fans. You guys are at, you guys are all amazing and thanks for helping me live my dream. तो ये पूरा का पूरा उनका जो पोस्ट है, ऑब्वियसली जब रैंकिंग्स आ चुकी थी, नंबर वन वो बन चुके थे, उसके बाद उन्होंने क्या था, कुछ तस्वीरें भी इसके साथ उन्होंने अपने बचपन के दिनों की खेलते हुए डाली थी। और उसके बाद अपनी जर्नी से बड़े खुश हैं, फैंस को शुक्रिया किया है, परिवार को शुक्रिया किया है, जिन लोगों ने उनमें विश्वास रखा है, मेंटोर्स की बात की है, कोचेस की बात करी है, और इसी में नाम आते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐसे कोचेस रहे उनकी लाइफ में, चाहे वो ब्लेयर कॉपलैंड हो, नील डिकोस्टा हो, या फिर वो हो मैथ्यू मेनार्ड, जिन्होंने ग्लेमॉर्गन में उनसे कुछ बातचीत के बाद थोड़ा सा उनका टेक्निकल एडजस्टमेंट्स करी और उसके बाद हम देखते हैं कि marnus labuschagne आज एक टोटली डिफरेंट क्रिकेटर हैं। ये है उनकी वो तस्वीरें। और अब एक थोड़ी सी पहले आपको ब्रीफ एक समरी टाइप देते हैं कि भाई किस तरीके से marnus labuschagne का करियर जो है आगे बढ़ा है।
ये है टेस्ट करियर उनका। अगर आज की तारीख में बात करें 20 मुकाबले 35 इनिंग्स 2113 रन्स और बासठ दशमलव एक चार का एवरेज, जो कि सेकंड टू डॉन ब्रैडमैन है। छह इनके सौ हैं, बारह पचास हैं। आगे बढ़ें और आगे देखते जो इनके और कुछ लम्हे हैं अब तक के ईयर बाय ईयर अगर ब्रेकअप के हिसाब से देखें तो हम बात करें कि भाई डेब्यू इनका होता है सबसे पहले 2018 में। 2018 में अगेंस्ट पाकिस्तान इनका डेब्यू हुआ था 7 अक्टूबर 2018 डेब्यू, और ये बने थे खिलाड़ी नंबर 455। ऑस्ट्रेलिया की जो बैगी ग्रीन हैंड की जाती है, माइक हसी ने इनको दी थी और माइक हसी के लगभग लगभग बराबर पहुंच चुके थे फास्टेस्ट 2000 रन्स। और माइक हसी ने उस दिन कहा था कि भाई जब भी आप अपनी फर्स्ट टेस्ट हंड्रेड स्कोर करोगे तो सबसे लाउडेस्ट चेयर जो होगी वो मेरी होगी, और labuschagne उन्हें तमाम वो मौके दे रहे हैं कि बार बार वो चेयर करें। 2018 के बाद 2019 की जो शुरुआत हुई थी जनवरी की, हम वही बात करें सिडनी टेस्ट, जब जहां पर सवाल उठे भाई कि marnus labuschagne क्यों है, और 2019 में जब साल शुरू हुआ तो इनकी वर्ल्ड रैंकिंग थी 110, वहां से लेकर नंबर 4 तक का सफर इन्होंने तय किया 2019 में, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट डेट, डेट थी 18 अगस्त, जब Marnus Labuschagne test cricket history में कंकशन सब्स्टिट्यूट फर्स्ट एवर बने थे, जब गेंद लगा था स्टीव स्मिथ को और इन्होंने आकर उन्हें रिप्लेस किया और उनकी जगह पर इन्होंने बल्लेबाजी करी थी, हाफ सेंचुरी करी, बड़ी इंप्रेसिव थी, जिस हाफ सेंचुरी को देखकर बाद में सचिन तेंदुलकर ने कहा कि भाई ये एक बल्लेबाज आया जो हो सकता है कि जो आने वाला दौर है उसको डोमिनेट करे। स्टीव वॉ ने इस इनिंग्स के बाद उनसे कहा कि भाई अगर टेस्ट क्रिकेट में आपने ये चीज आज पार कर ली ना तो अब आगे आपके लिए टेस्ट क्रिकेट आसान हो जाएगा। तो ये भी उनकी अपने आप में एक बताता है किस तरीके की वो पारी थी। 2020 की शुरुआत इन्होंने करी एक दोहरे शतक के साथ अगेंस्ट न्यूजीलैंड, और 2021 अगर इस साल की बात करें तो अभी इनका एवरेज चल रहा है 75 का। मुकाबले हालांकि कम खेलें 2020 में भी 2021 में भी, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने टेस्ट क्रिकेट थोड़ी सी कम ही खेली। और जो इनके करियर में एक बहुत इंपॉर्टेंट पड़ाव रहा था वो था 2019 में इंडिया के अगेंस्ट खेले, उसके बाद श्रीलंका के अगेंस्ट कुछ मुकाबले जो हुए थे उसमें भी एक हाफ सेंचुरी जरूर आई, लेकिन वैसे नंबर्स नहीं थे कि भाई वापस आते वक्त आप अपनी जब यानी कि उस वक्त बैन से बाहर थे डेविड वार्नर, स्टीव स्मिथ और साथ साथ कैमरन बैनक्रॉफ्ट, तो जब वो वापस आए क्या marnus labuschagne टीम में रहेंगे, इस पर कोई श्योरिटी नहीं थी। लेकिन ग्लेमॉर्गन के लिए काउंटी चैंपियनशिप डिवीजन 2 में जो इनके नंबर्स थे 10 मुकाबलों में 1114 रन, पैंसठ दशमलव पांच दो का एवरेज, 500 और 550, तो इस तरीके की कुछ परफॉर्मेंस थी उस 2019 में, जिसके बाद इन्होंने लगातार डोमिनेट किया। 2019 के भी नंबर्स हम आपको बताएंगे, लेकिन इस जो था ग्लेमॉर्गन का स्टिंट था उसके बाद इन्होंने साउथहैम्पटन में Ashes का जो एक प्रिपरेटरी जो ऑस्ट्रेलिया का कैंप लगा था वहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिंग्स खेली थी, जहां पर इन्होंने इकतालीस रन खेले, इकतालीस रन स्कोर करे थे आउट ऑफ 105। ऑस्ट्रेलिया के तमाम बल्लेबाज स्ट्रगल किए, लेकिन उन्होंने वो 41 रन बनाए, जिसकी बदौलत इनको जो है फाइनली Ashes के जो स्क्वाड में है Last man as a last man entry मिली थी। उसका जैसे मैंने आपको बताया कि भाई लॉर्ड्स में वो पारी आती है जहां पर ये ज़बरदस्त तरीके से इंप्रेस करते हैं सबको। वहां पर भी हालांकि इनकी शुरुआत जब होती है, पहली गेंद इनके जो है ग्रिल पर आके लगती है, जब ये सेकंड इनिंग्स में सब्सटीट्यूट के तौर पर आते हैं मैदान पर। वो तस्वीर भी आपको दिखाएंगे जब जॉफ्रा आर्चर का गेंद इनको लगता है, ये गिरते हैं तो लगता है कि भाई कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि भाई कंकशन, सबको भी कंकशन ना हो जाए, उस तरीके की वो गेंद थी, ये आप देख सकते हैं। और आज ही सुबह marnus labuschagne ने तस्वीर भी शेयर करी थी जहां पर उन्होंने एक बल्ला अपना शेयर किया था, दिखाया था कि भाई ये एक बल्ला है जो मैंने Ashes में यूज किया था। और अब हम बात करें तो जो उनके करियर की सेकंड Ashes है और वो फर्स्ट एवर Ashes टर्न भी अपनी स्कोर कर चुके हैं। पिछला जो मुकाबला हुआ था जहां पर उनको डे नाइट मुकाबले में प्लेयर ऑफ द मैच का भी खिताब जो है मिला था। तो ये उनकी कहानी रही है 2018 में जब डेब्यू की मैं बात करूं, डेब्यू पर भी जब आ, मौका मिला तो उनकी जिंदगी में थ्रू आउट कंकशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। 2014 में पहली बारी हमने marnus labuschagne को देखा था जब वो एज अ सब्सटीट्यूट फील्डर उन्होंने नेथन लायन की गेंद पर वरुण एरोन का कैच लिया था। वो तस्वीर भी हमारे पास है, वो तस्वीर भी आपको दिखाएंगे, आपको भी याद आएगी। इसमें बड़ा इनकी चर्चा हुई थी, यार ये खिलाड़ी कहाँ है, आ, कौन है, कहाँ से आया है, क्या कुछ है। तो ब्रिस्बेन से ये थे, तो उस मुकाबले में एज अ सब फील्डर ही आए थे। I think अगर मुझे सही याद आ रहा है तो क्रिस रॉजर्स, क्योंकि मैं कंकशन की बात कर रहा हूँ, क्रिस रॉजर को भी गेंद लग गया था। उसके बाद ये यहाँ पर शॉर्ट लेग पर आए थे, कैच इन्होंने किया था। और इसका बड़ा एक दिलचस्प एक और चीज थी कि इनकी कुछ दिनों पहले इन्होंने अपने सोशल मीडिया पर एक क्लिप डाली थी जहां पर ये कॉन्स को कैच कर रहे थे और कुछ अमूमन उसी तरीके का कैच इन्होंने लिया था। फिर धीरे धीरे आगे बढ़ा, इनकी परफॉर्मेंसेज उतनी ज्यादा बेहतर तो नहीं थी, लेकिन एक ऐसी परफॉर्मेंसेज जरूर थी कि जो आप बात करें क्वींसलैंड में थोड़ा इनको टीम में बनाए रखती थी। लेकिन एक स्टेज ऐसी भी थी जब क्वींसलैंड से इनका कॉन्ट्रैक्ट ऑलमोस्ट खत्म हो गया था, लेकिन वो भी इन्होंने वहां से वापसी करी। 2016-17 में domestic one day as a one day player के तौर पर अपना एक नाम बनाया। फिर 2017-18 में शील्ड में अच्छी परफॉर्मेंसेज आई और फिर फाइनली जब इनको 18 में चुना भी गया तब भी कोई इनकी बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंसेज नहीं थी, कोई बैटिंग एबिलिटी इतनी खतरनाक नहीं थी, लेकिन विद द बैट थोड़े यूजफुल थे, गेंदबाजी भी कर लेते थे और वहां पर भी कंकशन ने एक भूमिका निभाई थी। जब ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान की जो टीम है उनका एक प्रैक्टिस गेम हो रहा था, मैट रेनशा को भी फील्डिंग करते हुए हेलमेट पर बॉल लगा था और उस मुकाबले में भी प्रैक्टिस मुकाबले में एज अ सब इनको लेकर आए, फिर वहां पर परफॉर्मेंस आई, फिर इनका डेब्यू हुआ था जो कि एरन फिंच और ट्रेविस हेड के साथ हुआ। धीरे धीरे जैसे मैंने बोला कि करियर आगे बढ़ा और उस Ashes तक हम पहुंच गए थे। अब आपको दिखाते हैं कि Ashes और उसके आगे क्या कुछ हुआ। चार बैक टू बैक 50 प्लस स्कोर्स, जिसने आपको माइक हसी की भी याद दिलाई, जिनके Ashes करियर में पांच बैक टू बैक 50 प्लस स्कोर्स थे। अब 2019 के इनके नंबर्स देख लेते हैं। Ashes के बाद एक डिफिकल्ट दौरा जहां पर ये ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सिर्फ सात पारियों में टॉप स्कोरर बन जाते हैं, सेकंड हाईएस्ट, क्योंकि स्टीव स्मिथ की आउटस्टैंडिंग सीरीज को नहीं भूल सकते। और फिर जब घर आती है ऑस्ट्रेलिया तो नील हार्वे के बाद बेस्ट एवर ऑस्ट्रेलियन समर, जहां पर इन्होंने रन की झड़ी लगा दी।
पाकिस्तान और न्यूजीलैंड, ये दो सीरीज थी उस, जो होम समर था ऑस्ट्रेलिया के, जहां पर उन्होंने तीन बैक टू बैक सौ लगाए थे और ये रिकॉर्ड्स फिर पूरे साल भर के उनके थे। 2019 में 11 मुकाबले 1104 रन, चौंसठ दशमलव नौ चार का एवरेज, तीन उन्होंने सौ लगाए और सात इनकी हाफ सेंचुरीज थे। और 300 जैसे कि मैंने बताया कि बैक टू बैक वो सौ थे, जिन्होंने काफी चर्चा भी बटोरी और marnus labuschagne का स्टैचर बता दिया कि भाई ही इज फाइनली here. और जो मैंने बात भी करी थी कि माइक हसी को जो इंतजार था कि भाई जब भी आप अपनी फर्स्ट सेंचुरी स्कोर करोगे तो लाउडेस्ट चीयर जो होगी वो मेरी साइड से होगी। फिर 2020 की तरफ जब बढ़े हम, तो 2020 में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट उन्होंने एक दोहरा शतक लगाया साल के शुरुआत में ही, और फिर वहां से उस दौरान उतने ज़्यादा मुकाबले नहीं थे। फिर इंडिया वाली सीरीज थी जहां पर जो शुरुआती मुकाबले थे उतने ज़्यादा बेहतर नहीं हुए, लेकिन हमने देखा कि धीरे धीरे जब परफॉर्मेंसेज इनकी आने लगी, सिडनी और ब्रिस्बेन में इनके शतक भी आए, हालांकि रिजल्ट्स फेवर में नहीं थे, लेकिन फिर जो इनकी परफॉर्मेंस 2021 Ashes, अब सबको इंतजार था कि भाई Ashes में दोबारा से, तब जब उतरे थे marnus labuschagne तब इनको कोई जानता नहीं था, कोई उस तरीके से इनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं थी, लेकिन आज की तारीख में marnus labuschagne से सबको एक्सपेक्टेशंस थे और सबकी नजरें थी कि भाई जब वो बड़े प्लेयर का टैग आप पर लगा है, प्रेशर आपके ऊपर है, तब आप कैसे परफॉर्म करते हो। और उन्होंने Ashes में ठीक वैसी परफॉर्मेंसेस दी। पहले जो मुकाबले हैं उसमें उन्होंने शतक से चूके, लेकिन एक इंपॉर्टेंट साझेदारी निभाई डेविड वार्नर के साथ। और फिर दूसरा जो मैं बता रहा हूँ डे नाइट मुकाबला, फर्स्ट इनिंग्स में 100 और सेकंड इनिंग्स में हाफ सेंचुरी। और कमाल की बात आप ये देखिए कि भाई जो तीन सालों का जिक्र किया है मैंने, चाहे वो 2019 है, 2020 है या 2021 है, तीनों के तीनों सालों में ऑस्ट्रेलिया के टॉप रन गेटर ये हैं। अगर आप देखेंगे परफॉर्मेंस वाइज जो इनकी परफॉर्मेंस रही है 2019 में स्टीव स्मिथ ऑब्वियसली एक नाम थे जिन्होंने इनको फिर भी थोड़ा सा जैसे मैंने कहते हैं ना कि भाई टोज पर रखा, लेकिन 2020 में आप देखेंगे मुकाबले हालांकि कम है, 20 और 21 में मुकाबले ऑस्ट्रेलिया ने कम कम खेले, लेकिन फिर भी हम ये बात करें कि भाई एज अ नंबर थ्री आपको वर्ल्ड क्रिकेट में आज आप देखेंगे तो हम जो Pujara से रिलेट करते थे, और इसी से मुझे याद आता है कि भाई जब 2019 में ये पहली बारी नंबर तीन पर खेलने वाले थे तो अब इन्होंने चेतेश्वर Pujara को लेकर कहा था कि भाई हमें सीखना चाहिए चेतेश्वर Pujara कैसे खेल रहे हैं, क्योंकि वो सीरीज आप सबको याद होगा 2018-19 Pujara की क्या कमाल की रही थी। और आज की तारीख में हम देख रहे हैं कि भाई Labuschagne ने भी सेम वही भरोसा एक दिखाया जो नंबर तीन पर किसी भी आप लाइनअप में चाहते हैं कि एक बल्लेबाज ऐसा हो जो डिफिकल्ट से डिफिकल्ट सिचुएशन में आपको निकाले, रन्स बनाए, सौ बनाए और बड़े सौ बनाए। तो इनकी जो जर्नी अभी तक की रही है इस तरीके की कुछ रही है जिसने लगातार इंप्रेस ही किया है। और ये जो रैंकिंग्स की भी हम बात करें, रैंकिंग्स आपके सामने जो करंट आईसीसी रैंकिंग्स हैं, जो रूट का फिनोमिनल साल रहा है, बावजूद इसके Labuschagne की जो ये तीन साल की कंसिस्टेंसी है उसने इनको पार कर दिया। और ये तब है, आज ये नंबर उनके एक, एक कहते हैं ना पायदान पर जरूर बैठे, लेकिन एक स्टेज पर इनको ऐसा लग रहा था कि भाई शायद टेस्ट क्रिकेट में मैं पहला रन तक ना बना पाऊं, क्योंकि जब दोनों बैक पहली इनिंग्स में जीरो पर आउट हुए, डेब्यू में जो विकेट भी ले ली, सब कुछ अच्छा था, लगा कि भाई बल्ले से भी रन आएंगे, लेकिन पहली पारी जब इन्होंने विद the bat खेलने गए तो डक पर आउट हो गए। तो उस टाइम पर इनके मन में कहीं ना कहीं ये सवाल था, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि मैं ऐसा खिलाड़ी तो नहीं बन जाऊंगा जो दूसरी इनिंग्स में भी डक पे आउट हुआ, मैच में पेयर स्कोर किया और फिर उसके बाद उसे कभी टेस्ट क्रिकेट में मौका ही नहीं मिला हो। लेकिन इनकी मेहनत कहेंगे और थोड़े से इनके मेंटोर्स और कोचेस जिनका इन्होंने जिक्र भी किया अपने पोस्ट में, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन जो रहा है, उन्होंने लगातार अलग अलग स्टेजेस पर इनके साथ काम किया है। जूनियर डेज से, चाहे वो ब्लेयर कॉपलैंड रहे हो, नील डिकोस्टा रहे हो, मैथ्यू मेनार्ड रहे हो, जस्टिन लैंगर ने जिस तरीके से इन पर भरोसा दिखाया, क्योंकि जो क्लब क्रिकेट जब ये इंग्लैंड खेलने गए थे तो नील डिकोस्टा का एक बड़ा इंपॉर्टेंट और एक इंपॉर्टेंट एक फैक्टर आता है इनकी इस जर्नी में कि लैंगर को थोड़ा पहले से फिर भी था कि हो सकता है ये लड़का कुछ कर सकता है। और दूसरी चीज़ जो लैंगर को इनमें पसंद आती थी वो ये थी कि भाई he was always up for the contest. और एक जिक्र आता है इसमें Ashes का ही प्रिपरेटरी जो उस टाइम इनका दौर चल रहा था, तो एक फास्ट बॉलर्स इनके अगेंस्ट शॉर्ट बॉल्स पर शॉर्ट बॉल्स डाल रहे थे, तो जस्टिन लैंगर ने जाकर पूछा कि भाई ठीक है सब कुछ, उन्होंने कहा ये तो आप मुझे किसी भी दिन दो, मैं इसी के लिए तो यहाँ पर हूँ। और हमेशा वो बड़े ईगर रहते थे ऑस्ट्रेलिया को रिप्रेजेंट करने के लिए, तो लैंगर को उनकी ये क्वालिटी भी बड़ी पसंद थी। और जो मैंने जिक्र किया है तो क्लब क्रिकेट जब ये इंग्लैंड में खेल रहे थे तो एक सैंडविच टाउन करके कैंट क्रिकेट प्रीमियर लीग में, वहां पर इन्होंने थाउजेंड प्लस रन स्कोर करे थे। लैंगर का वो रिकॉर्ड था जो बड़े लंबे अरसे तक रहा, 1012 रन का। और जब आ, आ, हुआ भी कि नील डिकोस्टा ने इनको टेक्स्ट किया जस्टिन लैंगर को कि भाई आपका ये शायद रिकॉर्ड है वो इस सीजन टूटने वाला है, तो लैंगर ने कहा कि नो वे, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि बड़े लंबे अरसे से वो रिकॉर्ड था। और धीरे धीरे जब उन्होंने उनको आगे मैसेजेस डाले कि भाई 300 more to go, 200 more to go, फिर 100 मोर टू गो, फिर जी डन, तो लैंगर भी बड़े इंप्रेस्ड रहे थे जिस तरीके की कंसिस्टेंसी इन्होंने दिखाई थी। और उसके बाद अब जो कंसिस्टेंसी दिखा रहे हैं, जो शायद ऑस्ट्रेलियन ड्रेसिंग रूम को भी जरूरत है, और लैंगर भी इससे ऑब्वियसली प्रभावित होंगे ही होंगे। और आज की तारीख में तो जैसे मैंने कहा था कि भाई जब शुरुआत करी थी 2019 में नंबर तीन पर, तो दुनिया कह रही थी और ऑस्ट्रेलियन ग्रेट्स और ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स ये पूछ रहे थे कि भाई ऐसा खिलाड़ी जो शील्ड क्रिकेट में 30 के अराउंड एवरेज करता है, 30 में एवरेज करता है, वो क्यों टीम का नंबर थ्री है। आज दुनिया कह रही है कि शायद इस वक्त पर मौजूदा टेस्ट क्रिकेट में अगर हम बात करें कि नंबर तीन आपको वर्ल्ड इलेवन पिक करनी हो, तो शायद काफी लोग marnus labuschagne ही पिक करेंगे। तो ये थी marnus labuschagne की पूरी अब तक की जर्नी। आप भी बताएं इसमें आपको क्या कुछ पहलू ऐसे लगे, या फिर आप ऐसा कुछ सवाल जो आपके मन में जो आप marnus labuschagne रिलेटेड जानना चाहते हो, या और कोई खिलाड़ी जिस पर आप चाहते हैं हम ऐसे फीचर्स करें, तो वो जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छी लगी आपको तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब करें Sports Yaari. इसी तरीके से हम लगातार आपके साथ जुड़ते रहेंगे, दिन भर खबरों का जो है सिलसिला भी बनाए रखेंगे। अभी आपके लिए आगे खबर यार आएगा, आज एशिया कप का भी आगाज है और उसके साथ साथ साउथ अफ्रीका दौरे पर नजरें, इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट हो, अदर स्पोर्ट्स हो, कबड्डी की कवरेज जो धीरज भाई आपके लिए लगातार लेकर आ रहे हैं, तो बहुत सारी चीजें लाइंड अप हैं थ्रू आउट द डे। इसी तरीके से बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।